बुद्धे भारत में भी फिर से नई जवानी आई थी बुमी हुई आजादी की गीमत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमक उठी सनसत्तावन में वह तलबार पुरानी थी कुंदिले हर बोलों के मूँ हमने सुनी कहानी थी खूबलडी मर्दानी वह तो चासी वाली रानी थी कानपुर के नाना की मूँ बोली बहन्चबीली थी लक्षमी बाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी वह संतान अकेली थी नाना के संपड़ती थी वह नाना के संखेली परची ढाल करपान कड़ारी उसकी रही सहेली थी फूब लड़ी मर्दानी वह तो जासी वाली रानी थी 90 साल हो गए मैंने अंग्रेजों के विरुद ऐलान किया था सारे अंग्रेजों के नाक में दम कर दिया था मगर अपने ही लोगों के बेवफाई के कारण उन फिरंग्यों की जीत हो गई लेकिन आज हम स्वतन्त रहे मैं आप सारी लड़्यों को कहना चाहूंगी कि तुम सब में एक जासी की रानी है इसलिए अन्याय सहन मत करना